जैश्री महांकाल, जैश्री महांकाल, दोस्तों आप सभी का आपके अपने चनल में आपका इबर फिल्स बहुत स्वागत है और आपका बहुत आभारे, आप जो प्यार, सपोर्ट हमें प्रदान कर रहे हैं, आपका दिल से बहुत बहुत धेनवाद दोस्तों, दोस्तों के ज हम किसी भी चीज में काम करने के लिए जाते हैं हमारा व्यापार नहीं शलता हमारे अर्थी कुरुप से हमारी तंगी रेटी है प्रेम प्रसंग में धोके हो जाते हैं हमारे जीवन में मतलब तकलीफ है कितनी प्रकार की है उन तकलीफों के पीछे बहुत बड़ा वज़ा है क कि किसी दिखिती ने कुछ कर रखा है अग पहले तो ये बात शुरू ओदिए और यहां से शुरू ओद ने कर रखा है है और यह प्रश्म जो है हमारे मण में बहुत हथक तक तकलीव देते हैं तो आज इस पूरे वीडियो में आप जानेंगे कि वो लोग कौन हैं, जो लोग आपके घर में इस तरह की यह चीजें कर रहे हैं, क्या आपके अड़ोसी हैं, पड़ोसी हैं, आपके जानने वाले हैं, कौन हैं वो लोग, तो उन लोगों को कैसे हम पहचानें, वो लोग कौन हैं, उनसे कैसे बचें, उनसे कैसे ब बहार आप आएं दोस्तों अक्सर मुझे कमेंट्स मिलते रहते हैं और इन कमेंट्स की वज़े से मुझे लगता है कि आप बहुत परेशान होते हैं इन सभी मामलों से वीडियो को थोड़ा सा अगे बढ़ाएं उससे पहले एक छोटा सा निवेजने मेरा अगर अभी तक आप लगा कर वाटसप अपटमेंट लेकर बात कर सकते हैं सबसे पहली बात कि जब भी इस तरह की कोई बाते होती है न दोस्तों तो एक ब्रह्म हम में भरा जाता है जैसे जीवन में उतार चड़ाओ सबके जीवन में आता है आपके हमारे सबके तो उस उतार चड़ाओ में कोई व्यक्ति आपको कहेगा किसी ने कुछ कर रहा है वो आप काड़ो से हो सकता है, पड़ो से हो सकता है आपका मित्र हो सकता है वो भी अपनी अज्यानता की वज़े से ये बात कहते हैं और वो एक भ्रहम आपके मन में भर देते हैं और वो ब्रह्म इतना गहरा होता है कि उसको मिटाने के लिए हम कहीं सारे यंत्रों, तांत्रीकों के चलफिले में फस जाते हैं, कहीं सारे ठगों के इसमें फस जाते हैं, धन का व्यारती खानी होती, कई बार हम अलग-अलग पलिश्यामिन फस जाते हैं, इसलिए इस बात को अपने दिमाग से निकाल दे कि कोई भी व्यक्ति किसी भी व्यक्ति को इस तरह के जादू लिखा कर कोई भी डेमिज नहीं प्रोचा सकता है।